Hello Dosto, welcome back to knowledge update YouTube channel. दोस्तों आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा जो आपका Paytm है, Paytm में कैसे आप एक दो bank account है उसके अलावा भी और एक bank account add करना चाहते हो कि Paytm पे bank account kaise add करते हैं, आज मैं इस वीडियो में बताऊंगा। तो इस वीडियो को आप ध्यान से देखना। तो वीडियो को आगे बढ़ने से पहले एक रिक्वेस्ट है, जो वीडियो देख रहे हो आपको इसी खुशी में वीडियो को लाइक कर देना है और चैनल को सब्सक्राइब करके उसके साथ जो बेल है ये ऑल बेल पे आपको दबा के रख देना है। उसके साथ साथ जो वीडियो देख रहे हो सिंपली कमेंट बॉक्स आएगा, तो दोस्तों इसी कमेंट बॉक्स में आपको एक कमेंट कर देना है Paytm बैंक add, ये एक कमेंट आपको कर देना है, ठीक है। जैसे ये कमेंट कर दो कमेंट हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों करना क्या होगा, जो भी आपका Paytm है Paytm में आना है, ठीक है। Paytm में आने के बाद सिंपली जो प्रोफाइल है आपका प्रोफाइल पे क्लिक कर देना है। उसके बाद नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पे एक सेटिंग मिलता है यूपीआई पेमेंट सेटिंग, तो इसी यूपीआई पेमेंट सेटिंग पे क्लिक कर देना होगा। जैसे कि अभी यहाँ पे पे सबसे पहले दिखाता हूँ, जैसे कि दो दो bank account है, आईसीआईसीआई बैंक और सेंट्रल बैंक। तो मैं और एक bank account add करूँगा, तो न्यू bank account पे क्लिक करना है आपको। करने के बाद जो भी bank account आप ऐड करना चाहते हो, जो भी आपका फ़ोन नंबर है यहाँ पे दिखाएगा। उसके बाद इंटर योर बैंक नेम, जो भी आपका बैंक नेम है वो यहाँ पे सर्च करना होगा। जैसे मेरा अभी तीसरा bank account add करूँगा इंडियन ओवरसीज़ बैंक, तो मैं क्लिक करता हूँ और मेरे जो इस फ़ोन नंबर से अभी आएगा। तो यहाँ पे देख रहे हो create four to six digit UPI pin to using, तो इंडियन ओवरसीज़ बैंक, तो अभी last six digit of debit card, जो भी आपका बैंक है, जो भी आपका बैंक का एटीएम कार्ड है, एटीएम कार्ड का बोल रहे हैं last six digit of debit card, जो भी आपका एटीएम कार्ड होगा ऐसे सोलह नंबर होता है, उसका लास्ट सिक्स डिजिट यहाँ पे दे देना होगा। तो मैं यहाँ पे लास्ट सिक्स डिजिट देता हूँ, जैसे कि यहाँ पे मेरा है फोर सिक्स और सेवन टू एट वन, ठीक है, दे दिया। उसके बाद मंथ और एक्सपायरी, जो कि मंथ मतलब कि यहाँ पे कब एक्सपायरी होने वाला है आपका कार्ड का, तो यहाँ पे दिखा रहा है बारह एटीन ट्वेंटी एट, तो बारह ट्वेंटी एट दे दिया, ठीक है, ये दे दिया। दे देने के बाद अभी प्रोसेस का जो ऑप्शन देख रहे हो आपको प्रोसेस पे क्लिक कर देना होगा। और जैसे प्रोसेस पे क्लिक कर दोगे उसके बाद इंटर सिक्स डिजिट ओटीपी, जो कि ये ओटीपी आएगा, देखो आ, आ, आपके बैंक में आ, ये, ये आपके मैसेज में आएगा। जैसे कि ये ओटीपी आया है देखो five one nine zero one eight, तो मैं डाल देता हूँ five one nine zero one eight. जैसे डाल दिया राइट हो गया। अभी मैं सबमिट कर लेता हूँ। सबमिट करने के बाद अभी बोल रहे हैं set six digit UPI pin, तो अभी आपको बैंक में ये ट्रांजैक्शन करने के लिए यूपीआई पिन क्रिएट करना बहुत ज़रूरी है। तो अभी मैं यूपीआई पिन क्रिएट कर लेता हूँ। एक यूपीआई पिन क्रिएट कर लिया, सबमिट कर लेता हूँ। उसके बाद कन्फर्म कर लेता हूँ। जैसे कन्फर्म कर लिया सबमिट, उसके बाद सबमिटिंग योर यूपीआई पिन, तो अभी देखो यूपीआई पिन सक्सेस सेट सक्सेसफुली, ओके कर देना होगा। ओके कर देने के बाद अभी देखो मेरा इंडियन ओवरसीज बैंक यहाँ पे ऐड हो गया। पहले दो बैंक था, अभी देखो तीन बैंक ऐड हो गया। उसके बाद अभी मैं सिंपली क्या करता हूँ, मेरा बैंक बैलेंस बैलेंस चेक करता हूँ। तो अभी मैं सिंपली यहाँ पे व्यू ऑल पे क्लिक करता हूँ। देखो मेरा अभी तीन bank account add हो गया, आईसीआईसीआई बैंक, सेंट्रल बैंक और आई इंडियन ओवरसीज बैंक। तो अभी मैं अगर चाहता हूँ मेरा बैंक में कितना बैलेंस है तो चेक बैलेंस में क्लिक करूँगा और मेरा जो भी पर्सनल यूपीआई पिन है वो डालता हूँ, सबमिट करता हूँ। सबमिट करते ही यहाँ पे जितना भी बैंक बैलेंस है यहाँ पे दिखा रहा है। तो इसी तरह से जो है आप आपकी Paytm की जो भी Paytm में आप बैंक जो भी बैंक है आपका उसको आप इसी तरह से ऐड कर सकते हो।